So hello guys, welcome to my YouTube channel Ritik technical support. इस वीडियो में हम आपको बताएंगे सैमसंग के डिवाइस में आपका अगर टच वर्क नहीं करता तो इसके क्या क्या रीजंस हो सकते हैं, उसके क्या क्या सॉल्यूशंस हो सकते हैं, वो हम आपको इस वीडियो में बताएंगे। ओके, वीडियो स्टार्ट करने से पहले आप लोग हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल के आइकन को प्रेस कर लेना है। अगर आपका सैमसंग का डिवाइस डैमेज हो चुका है, आपका डिस्प्ले फूट चुका है, तो हाईली चांस है कि जो प्रॉब्लम है आपको हार्डवेयर की है। अब उस सिचुएशन में तो आपको अपने सैमसंग के डिवाइस को सैमसंग सेंटर में दिखाना पड़ेगा, आपको डिस्प्ले टच वगैरह चेंज कराना पड़ेगा। हार्डवेयर की अगर प्रॉब्लम होगी तो ये प्रॉब्लम आप सर्विस सेंटर जाके इसको फिक्स कर सकते हैं, शॉप में जाके इसको ठीक कर सकते हैं। ओके, या फिर अगर प्रॉब्लम होगी सॉफ्टवेयर की तो फर्स्ट ऑफ ऑल आपको जाना है अपने सैमसंग डिवाइस की सेटिंग्स में, देन आप सॉफ्टवेयर अपडेट पे क्लिक करेंगे। अपडेट अगर कोई अवेलेबल होगा तो सिंपल आपको अपडेट करना है। सेकंड, अगर किसी गलत एक्टिविटी की वजह से आपको स्टेप की प्रॉब्लम आती है तो आप जनरल मैनेजमेंट पे क्लिक करें, रीसेट पे क्लिक करें और सिंपल आपको अपने सैमसंग डिवाइस की जो सेटिंग्स होती है उसको रीसेट करना है। ओके, सेटिंग्स को रीसेट करने से आपके स्टोरेज का कोई भी डाटा डिलीट नहीं होगा, आपको निश्चिंत रहना है। तो सिंपल आपको यह मेथड का यूज़ करना है, देन आपकी प्रॉब्लम फिक्स हो जाएगी। Okay, so topic is cover. मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Jai Mata Di.